सूर कुमार ज्यादाओ मैं सुनिंग कैश पकड़ने के बाद वर्ड कप जिताया ट्रॉफी घर लेक्या है अब वो आज के मैश में भारत के लिए कपतानी करते हुए दिखेंगे शीलंका में दुआ है उनके साथ है बहुत शांदार प्लेयर है तैतिस साल के कपतानी उनको मि कामन कंपोस दिखते हैं रिलाक्स होते हैं मैश में भी पारियां खिलते हैं तो मुझे लगता है कि शुरकुमार यादा हो अच्छा काम करेंगा ऐसे कैप्टन क्योंकि दो साले हम के पास 2026 मिश कप है दो साल का सफर मिलेगा उनको टाइम मिलेगा टीम बनाया टीम तियार क करें और में मौनना है कि काम आने वाला भला पकंप सलए को इसमार के साथ आई पेडिया क्यों बनाए जारा है और विश की लग के ला प Quindi क्यों को लेके नहीं तो स्कॕरी है रन कब आएं मत बुरे वक्त में और जब भी बुरा वक्त आए याद करें रोई शर्मा को सूर कुमार यादाओ मैं सुनिंग कैश पकड़ने के बाद वर्ड काप जिताया ट्रॉफी घर लेकिया है अब वो आज के मैश में भारत के लिए कपतानी करते हुए दिखेंगे शीलंका में दुआ हैं उनके साथ हैं बहुत शांदार प्लेयर हैं 33 साल के कपतानी इनको मिली है शागिर्द है रोई शर्मा के बहुत कुछ सीखा भी होगा बहुत टाइम बेजा है रोई शर्मा के साथ यूंकि दोनों बहुत अच्छी दोस्त भी हैं तो मेरा मानना है वो जो तज़र्बा है उनके साथ उठने बैटने का मुंबर इंडियन्स के लिए भारत के लिए बहुत काम आने वाला है काम इन कंपोस दिखते हैं रिलाक्स होते हैं मैच विन पारियां खिलते हैं तो मुझे लगता है कि शुरकुमार यादा हो अच्छा काम करेंगा इस एक कैप्टन क्योंकि दो साल हैं के पास तोज़ाचभी से विशकप है दो साल का सफर मिलेगा उनको टाइम मिलेगा टीम बनाए टीम तयार करें और मेरा मानना है कि एक्स्पीरि lid स्कामने वाला है बल्ला उनका चले है अलोशना होगी बहुत सालोशना होगी बीच में लोग बुरा भला बोलेंगे जो रोश हर्मा के साथ हूं इपियल में अभी हाल की बाद बता रहा हूं कि उनको लोगों ने बोला क्यों वर्ड कप लेके जा रहे हैं तो स्कोरी निकरन नहीं बन रहा है इनके बल्ले से पर वो विश्कप खिलने गए तजरुबा काम आया 37 साल के रोश्रमा ने विश्कप जिताया और टौफिक खिलने बताब को